तो आज वापतर गालेक 12th class का एक question है कि using vectors prove that angle in a semicircle is 90 degrees या using vectors prove that angle in a semicircle is a right angle यानि कि ये एक semicircle है, ये diameter है हमें प्रूव करना है कि angle ACD is 90 degree लेकिन हमें ये प्रूव करना using vectors तो आए देखे से कैसे करें तो एक और मैंने diagram को बना गया है ये मैंने सभी संटर बनाया है अभी आचा मैं ही मान रहा हूं कि ये जो O point है और ये जो B point है इनको जोडने माना जो vector है O B vector उसको मैंने एक नाम दे दिया है A vector मैं उसे नाम दे रहा हूं प्रचो A vector अँब जहां से समझें कि ये जो O A vector है ये इसका opposite vector है इसका negative vector है इसलिए ये होगा minus times of A vector ठीक है? इसे मैंने नाम दे दिया A vector जो मैंने नाम दे दिया minus A vector तो कि उसका opposite vector है negative vector है इसलिए अच्छा अब यह C पॉइंट है कि हाँ पर मैंने मांद लिगा कि इसे भी जोगने वाली जो यह OC लायन यह भी एक वेक्टर है OC और मैंने इसे नाम दे लिया B वेक्टर ठीक है अब हमारे पास में एक AC वेक्टर है और एक BC वेक्टर है ठीक है एक ac vector है और एक dc vector है अब जहां सब से सुनाइब देखिए हम सब से बात कर रहे हैं इन प्रायंगल aoc तो इन प्रायंगल aoc by triangle log बच्चोर triangle log क्या कहता है सबसे में इस पर ढूंड लेना चाहिए ऐसा कौन सा vector है जो एक की टेल और एक के तो जब मैं A, O, C बारे ट्राइनल के बारे में बात कर रहा हूं, तो अगर हम ध्यान से देखते हैं, तो यह जो O, C वेक्टर ने हैं ध्यान से देखिए, O, C वेक्टर यह 1 की 10 और 1 के हिनिट को जोड़ा है, तो by ट्राइनल लौ यह हमें बताता है कि जो O, C वेक्टर है, that is equal to O, A वेक्टर, plus A, C वेक्टर, correct है, अब जो आपका O, C वेक्टर है, उसका क्या नाम था, B, जो आपका O, A वेक्टर है, उसका क्या नाम है, minus A, और यह हो जाता, A, C वेक्टर, तो यह minus वहाँ पर चला गया, तो यह वहाँ पर जाता कि प्लस हो गया, हैंस A, C वेक्टर बन छो दिरेखने पर दिखेछा हैं तो फिर से अगेंग बाई ट्रायंगल लौ जहां से सुनी बारा अपकी बार इस वाए कि टेट और एक के एड को जोड़ रहा है तो अब देखोंगे ओसी एक्टर, इस वाजे की टेट और इस वाजे के हड को जोड़ रहा है तो again मैं triangle law जो OC vector है इस triangle में that is OB vector plus BC vector और OC vector का नाम कौन है B vector और OB का नाम कौन है A vector is BC vector अब इसे नहां पर लिया है मैं तो therefore यह बन गया कि B minus A vector is BC vector इसे मैं नाम दे दिया 2 चेक है अब मेरे पास मैं AC vector की बात दिया गे और BC vector की बात गे गे अब अच्छों यहां से समझिए और याद करिए कि अगर मुझे दो वेक्टर को perpendicular प्रूफ करना है तो अगर मैं उन दोनों का dot product zero कर देता हूं इसका मतलब वो दोनों वेक्टर पर्पेंडिक्लर है तो मेरे पास में AC vector आ चुता है यह रहा first में BC vector आ चुता है second में तो आइए इसलिए अब हम निकाल दे हैं AC vector dot BC vector ठीक है AC की जगहां पर हम निकाले जा रहे हैं AC dot BC AC की जगहां पर हमने AC की value लिग दी B plus A dot BC की जगहां पर हमने DC की value लिग दी B minus A brackets ओपन दे हम पर हमने Moving – strengthening भाय बन गया B dot B और फिर अब गया minus A dot A अब क्योंकि dot product में a dot b b dot a same बात होती है यानि dot product is commutative तो इसले हैं कह सकते हैं भी b dot a और a dot b बनावरे हैं अब यह प्लस और मैंस में cancel हो गए अब बेटा b dot b होता है b के magnitude का square ऐसे ही a dot a होता है a के magnitude का square राइट लेकिन जहां से देखना यह जो b vector यानि a यह तो radius है और यह जो a vector यानि की a यह भी radius है तो a की circle का radius तो same होगा ठीक है तो क्या हम बोल सेकते हैं b vector का magnitude का square और a vector का magnitude का square equal है yes because they are radius of the same circle इसलिए यह तो cancel होगे और यह zero होगया और यह जबना बता भी देना क्योंकि यह radii है ठीक है अब यह cancel होगे तो दोनों का dot product क्या आ गया zero तो हम होने ने since इन दोनों का dot product तो zero आ गया है hence we can say that a c is perpendicular to b c therefore angle a c b is 90 degrees thank you